कि हेलो माइडियर स्टुजेंट्स आइम यूर इंग्लिश टीचर मुहमद जमीर येस्टेड़े वी सा हाउ टुमेड आ पैन फ्रेंड कर अमने देखें कि एक पैन फ्रेंड कैसा बनाएंगे पेज नंबर चमादीस और पैंतालिस पे और आज हमको एक स्पेसिपन लेटर या अगर अपने दोस्त का खता है तो कैसा जवाब देना है उसका एक सैंपल हम यहां पर देखेंगे सबसे पहले पेज नंबर 46 पर हमको क्या दिखता है नंबर टू रीड़ फॉलिंग लेटर सेंड एक्सप्रेशन्स केरफुली जैल के खुतूत और तासुरात गवर से में वेरी गुड प्रोग्राम वंडरफुल बूक लवली पोयम एंटरस्टिंग स्टॉरी यह वाच और यह रीड तो यहां पर जो लेटर है यह आपके किताब में फिलप किया हुआ नहीं है ब्लैंक है तो लेकिन यहां पर मैंने इसको फिलप किया है चलिए हम देखते हैं सबसे पहले राइट हैंड साइट पे उपर डेट लिखेंगे 16 सेप्टेंबर 2020 लेटर किसको लिखा हुआ है डियर अब्दुलबारी हाव आर यू आई होप यू आर फाइन तुम कैसे हो मैं उम्मीद करता हूं कि अच्छे होंगे थैंक यू सो मच फॉर बीइंग माइ पै शुक्रिया I want to tell you about an interesting story मैं तुम्हें एक यहां पर हमने blank में बरा है an interesting story आपके बुक में a super movie है जो हमने वो कट करके यहां पर यहां से an interesting story लिखे इडिस कॉल्ड टीनी टाइनिया वो कहानी का नाम यहां पर एक टीनी टाइनिय कहानी आप यहां पर हमने डाले I read वो साथ मूवी था इसलिए यहां पर गयू माइ रिगार्ड टू य यूर पैरेंट आपके पैर्रेंट को मेरे रिगार्ड ताजियत दी दीजिये यूर अप्डूल है थैं तुम्हारा दोस्त अपधुल हादि तो यह सुख इस अ स्पेमान लेटर सापको अपने दोस्त को लिखना है हम अपने नोट-बुक टेलिंग कॉम्पेटिशन, रिसाइटिंग कॉम्पेटिशन, स्टोरी, पोयम, तब उसका अंसर वैसा ही, राइट हैंड साइट पे उपर डेट 17 सेप्टेंबर 2020, डियर अब्दुलहादी, थैंक यू फॉर लेटर, एंड फॉर तेलिंग में अबाउट दा स्टोरी टीनी टा कोसूद्स दासे, दियर रिसाइटिंग यहाँ से हमने जो है रिसाइटिंग कॉम्पेटिशन, लिये है, रिसाइटिंग कॉम्पेटिशन स्टोरी पॉयम, प्लीज राइट आन से व्रिगपे दा सून Regards to your parents and love to your brother Yours, Abdul Bari तुम्हारा, Abdul Bari इस तरिखे से यहां पे हमने जो है यह लेटर का जवाब भी देख लिए अब नीचे कुछ expressions है Some useful expressions Give my love to your little sister or brother Give my regards to your parents The elders in your family With regards, with lots of love Your sincerely, love, see you soon Yours lovingly, Yours truly इस तरिखे से इसका भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं तो आप यह दोनों लेटर्स अपने नोट बुक में नोट कर लीजिए अच्छे से हैंड राइटिंग में लिख लीजिए और इस तरिखे से आप अपने pen friend से खत्व किताबत यानि के लेटर राइटिंग किजिए ठीक है थैंक यू वेरी मच